तो फरिदाबाद के दोरे पर पहुंचे कॉंग्रेस के वरिश निता यश्पाल सिंग नागर ने कहा कि हरियाना में पूर्ण बहुमत से कॉंग्रेस की सरकार बनेगी हरियाना में चारो तरफ कॉंग्रेस के लहर चल रही है आज जनता कॉंग्रेस को पोकार रही है आपको बता दे कि वरिदाबाद के तिगाओं विधान सबाशेतर से यश्पाल नागर के पुत्र रोहित नागर को कॉंग्रेस की टिकट पर चुनाव में उतारा गया है। उनका कहना है कि रोहित नागर को तिगाओं की जनता का भरपूर समर्थन मिल रहा है। देखिए आज रोहित नागर के पक्स में जो समर्थन तिगाओं विधासभा मिल रहा है। पूरे हर्याना के अंदर कॉंग्रेस पार्टी की लहर चल रही है। और आज चारों तरफ हर्याने की जनता कॉंग्रेस को पकार रही है। और मुझे पूरा भरोसा है कि हरियाना के अंदर 70 से कम से कम 70 सीटे हैं। कि किसानों को जिस तरीके से नोंने किसानों पचाचार किये। भारते जंतापाटी सरकार ने गरीबों को रोजगान नहीं मिला। बच्चों के अपने पेपर लीख हो गए लोज़मानों को अपने किस कदर मैंने बेरोजारी की बात की मजदूर की बात की लोगों को गाउंवा बीजली निपल दी सड़कों की बुरी हालत है सड़क खड़ों में खुच गई है पुरा बहुत ही पुरा हाल है देखिए आज हुआ है